कि स्वागत है और आज जो मैं कंसेप्ट अब दे आपके लेके आया हूं उसमें आपको सीलिया और फ्लेजिला के बारे में डिफरेंस बता हूं अब सीलिया और फेजिला दोनों क्या होते हैं दोनों प्रोकेट्पों और यूकेट्पों में देखने को मिलते हैं कई रहे हमें को इन दोनों में कंभूशन नजब आता है कि या स्लीर और से औफ बच्चों पारे मैंने क्या लिका है फ्लेजिला होते हैं बड़े साइस के तो फ्लेजिला का साइस लगबख 150 left मीक्रो मेटर होता है और सीलिय का साइस लगबख 5-10 म्ममबे हैं बच्छों दूसर जो इंपॉर्टेंट्ट डिफ्रेंस है सीलिया की संख्या ज़्याज़ा होती है, cilia are more in number, जबकि जो flesilla होते हैं, flesilla are generally one or less in number, ये कभी-कभी एक होते हैं, कभी-कभी चार तक भी maximum हो सकते हैं, बच्चों एक और बार, जो flesilla है, वो हमारे या plant की cell में, या animal की cell में, या bacteria की cell में, जैसे हमारी skin में बाल गुसे होते हैं, वैसे ही ये मतलब इनका जो structure होता है, वो बिलकुल clearly distinct होता है body से, अगर इनको निकालेंगे तो इनमें बाकाइदा आपको basal body, hook और filament, तीन पार्ट नज़र आएंगे, लेकिन cilia में आपको ऐसा कुछ भी नज़र नहीं आए, cilia simply क्या होते हैं, ये extension of plasma membrane होते हैं, ये बाहर निकलाते है और बाहर के तरफ extend हो जाते हैं, इसके अलावा बच्चों, जो cilia होते हैं, इनका जो vibrational process, जो vibrate करते हैं, तो coordination manner में vibrate करते हैं, जिसकी वज़े से rhythmic movement होता है कि इसमें bacteria में, और अगर हम बात करें फ्लेजिला में, तो फ्लेजिला का जो beating pattern है, वो independent होता है, वो एक दूसरे स वो locomotion के साथ, attachment के साथ, sexual activity में भी help करते हैं, दो organism को contact में लाने में मदद करते हैं, जबकि अगर हम बात करें, locomotion की, तो locomotion में exclusively फ्लेजिला help करते हैं, ठीक है, thank you very much.